हाई दोस्तो नमस्कार मैं हूँ सुमनायक और आप देखरें हिंदीटेक गए दोस्तो आज मैं आपको बताने बाला हूँ कि Facebook से कैसे पैस्टा अर्ण करते हैं तो आप सोच रहे होगे कि Facebook से कैसे अर्णिंग होता है उसको लेके तो मैंने विडियो बना रहा हुँ तो फिर से क्यों बना रहा हूँ जी दोस्तों ये जो वीडियो में बनाया था हाउ टो आन मानी फ्रोम फेस्बूक ये था Amazon एफिलेटेट के साथ लिंक करके मतलब Amazon के कोई भी प्रोड़क्ट आपको पेस्ट करना होगा फेस्बूक में उसके बाद उसमें कोई क्लिक करके अगर खड़ी देगा तभी आपको पैसा मिलेगा बट आज जो मैं तरीका बताने वाला हूँ उससे गूगूल एडसीन के साथ हम लोग कनेक्ट करेंगे फेस्बूक को मॉनेटाइज करेंगे गूगल एडसीन के जरीए तो अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा आउ टो आनमानी फ्रम फेस्बूक तो इस वीडियो को एक बाद जरूर देख लीजिए तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं उससे पहले और एक पर आपको याद दिला दूँ अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्स्ट्राइब नहीं किये तो आपकी वीडियो के अब प्रिवेयु करते हैं Okay । आसे क सिमबल आए इसमें आप लाइक देख बारें हो कि लाग 47,000 लाइक से इसमें एक option नी, use app आपको यहाँ पे click करना है बाके बहुत सार आप्षन आएगा और किसी में आपको नहीं जाना है बस यह जो लोग है आप अच्छे से देखलो इसमें आपको click करना है इसको install करना है एप भी में तो इसको मैंने click किया add static html to a page अपर यहाँ पर आगर आपके पास बहुत सारे page है तो यहाँ select करना पड़ेगा कौन सा page में आप करना चाहते हो तो मैं Hindi Tech Guide में click क्लिक क्या है add page tab दोस्तों install हो जाने के बाद यहाँ पर setup tab बोलके एक option आ रहे हैं यहाँ पर click करना है हम लोगो को setup page जब आप click कर है delete कर दिया अब इसमें क्या करना है जो मुझे गूगल AdSense से जो html code मिलता है उसको मैं यहाँ पर paste करूँगा Google AdSense में आते हैं अगर आपके पास Google AdSense का account नहीं है तो आप Google AdSense का account बना लो इसमें आके आप my ads में click करो क्लिक करने के बाद यहाँ पर add unitable के एक option है add unit में आके आपको क्या करना पेड़ेगा यहाँ पर new add unit इसमें आप click करो आपको किस type के add दिखाना है तो best है text and display add तो मैं यहाँ पर select करना हूँ text and display add इसमें आपका कोई भी name दे तो suppose for FB इसमें अलग-अलग option है add का जो size होगा आप दिखाना चाहते हो ठीके मैं यहाँ पर automatic करना best है क्योंकि ओटमेटिक होगा तो खुद हो एड्जस हो जाएगा ओके देन है यहाँ पर text add style अगर text रहेगा उसका add style क्या रहेगा मैंने default रखा आप यहाँ से अलग अगर आपका website जैसा है page जैसा है उसी आप सब color set कर चाहते हो अगर कुछ custom channel create करना चाहते हो तो वह कर चाहते हो उसके बाद save and get code यहाँ पर code generate हो रहा है अब इसको copy करना इस code को html code को copy करके यहाँ पर paste कर दाना है control v paste हो गया ओके दोस्तों तो यहाँ पर मैंने paste कर दिया अब इसका preview देखते है add कैसे दिखेगा तो दोस्तों यहाँ से मैंने preview में क्लिक किया तो दोस्तों preview में यहाँ add दिखा रहा है अब इसके साथ साथ आप content भी कुछ लिख सकते हैं तो इसके साथ कुछ लिखना भी चाहिए कुछ होना भी चाहिए तो इसके लिए मैं कुछ content लिखता हूँ suppose यह मेरा Hindi Tech Guide के बारे में इसको copy किया और यहाँ पेस्ट कर दिया तो दोस्तों इसके साथ साथ एक वीडियो दे देते हैं लोगों को देखने के लिए इस वीडियो को लेता हूँ में इसका share बेटन में क्लिक करते हैं और यहाँ पे एमबेट से यहाँ पे htl जो code इसको मैंने copy कर लिया और यहाँ पेस्ट फिर से अगर आप advertise डालना चाहते हैं इसके बाद तो इसको मैंने copy किया ctrl c copy और इसको यहाँ पेस्ट कर लिया अब देखते हैं preview दोस्तों सारा preview इसको टेक्स्ट को अब तोड़ा एरेंज करते हो तो डन हो गया अब मैं इसको save and publish करता हूं ओके तो view on fb facebook में आते हैं तो दोस्तों ऐसा नॉर्माल नहीं दिखेगा जब भी कोई आपका fb page में विजिट करके welcome टेव में आएगा तब इसको ऐसा दिखेगा ओके अगर आपको पता नहीं टेव कैसे अरेंज करते हैं स्कूपर कैसे ले आएंगे तो comment कीजिए इसको लेके वीडियो में ज़रूर बिनाओंगा ओके दोस्तों तो इस तरीके से आप easily पैसा आर्म कर सकते हो और और इसमें आपको कोई भी Amazon से या कोई भी affiliated साइट से product copy कर के पेस्ट नहीं करना पड़ा के एक बार आपने कर दिया तो चलते ही रहेगा ओके यहां पे अडवेटाइज आते रहेगा चेंज होते रहेगा दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताना और इसको एकवा लाइक और सेयर कर देना और दोस्तों ऐस भी प्राब्लम हो तो कॉमेंट करके जरूर बताना